मेरे फ्लावर्स लोग अच्छे है ना अच्छा वेरी गूट मैं कौन हूँ जल्दी से बता दू येस आप लोगों के अंत्रमें है ना अच्छा सो फ्लावर्स आज हम क्या करने वाले है ओके मैं आपको बताती हूँ आज ना हम हिंदी स्वर के एक अक्षर लिखना अभ्यास करेंगे यानी प्रैक्टिस करेंगे हाँ कौन सी अक्षर अपको पता है रुको मैं आप लोगों दिखाती हूँ ये देखो कौन सी अक्षर है ये बताओ मुझे री है है ना ये ही अक्षर आज हम लिखना प्रैक्टिस करेंगे अच्छा इसके लिए तो मैं प्रैक्टिस बुक चाहिए होगा है ना ये देखो मैं प्रैक्टिस बुक हाँ ये बुक जल्दी सी लेया और साथ में क्या-क्या लेयाना पड़ेगा एक पेंसील और इरिजर है ना जाओ जल्दी सी ले आओ flowers, अच्छा, ले आए हो, very good. अभी इस बुक के पेज नमबा 9292 open कर लो, उच नमबा is this मेरे साथ एक बार बोलो, 9292, right? ओके flowers, very good. अभी इस अक्टिविटी स्टार्ट करने से पहले मुझे बताओ कि, री से क्या क्या होते है, आपको बता है, री से रीशी होते है, मैंने आपको बताई दी ना इससे पहले, हाँ, चलो, और एक बार मेरे साथ बोलो, री से रीशी होते है, है ना, हाँ, और भी बहुत सारे words होते हैं, अब लोग activity स्टार्ट करते हैं अब लोग तयार हो ना activity स्टार्ट करने के लिए यानि शुरू करने के लिए ओके चले flowers शुरू करते हैं सो माईजल flowers अभी बताओ ये कौन सी अक्षर है री है है ना देखा ना यहाँ पर कितना सारा री है है ना अब हम क्या करेंगे इस अक्षर को यहाँ पर लिखना प्रैक्टिस करेंगे चलो सबसे पहले हम फिंगर से ट्रेस कर ले कैसे सबसे पहले एक खरी रेखा है ना फिर यहाँ से एक तिर्ची रेखा निकालेंगे खरी रेखा के साथ जोर देंगे फिर यहाँ से और एक तिर्ची रेखा ऐसे निकालेंगे, है ना, फिर यहाँ से एक रेखा को ऐसे उठाकर ऐसे घुमा देंगे, फिर और एक बर ऐसे घुमा देंगे, फिर मात्रा देंगे, है ना, ओके flowers, सो अभी चलो, सब पैंसिल लेलो मेरे तरह, पैंसिल लेाना, ओके, क कैसे लिखेंगे हम, देखो, मेरे साथ सबी लिखो, आप लोग जानते हो कैसे लिखना है, ओके चलो, सबसे पहले एक क्या, एक खरी रेखा निकालेंगे, है ना, फिर यहां से एक तीर्ची रेखा निकालके, एक खरी रेखा के साथ जोर देंगे, फिर यहां से और एक खरी र देंगे, तो यह हमने क्या लिखा, री है ना, चलो, यहाँ पर भी लिखते हैं, सबसे पहले एक एक खरी रेखा निकालेंगे है ना, फिर यहाँ से एक तिरची रेखा ऐसे निकालेंगे, और एक तिरची रेखा ऐसे निकालेंगे, फिर यहाँ से एक रेखा ऐसे उठा कर, फ फिर मात्रा दे देंगे, है ना? सभी लिखो मेरे जैसा, ओके, अब यहाँ पर भी हम लिखेंगे, सेम तरीके से, सबसे पहले खरी रेखा निकालेंगे, फिर एक तिर्ची रेखा निकालेंगे, फिर और एक तिर्ची रेखा ऐसे निकालेंगे, फिर यहाँ से क्रेका ऐसे करके, ऐसे घुमा कर, फिर ऐसे घुमा देंगे, और मात्रा दे देंगे, है न, देखा न, मैं तो बहुत अच्छे से लिख रही हूँ, मुझे तो बहुत मज़ा आ रहा है, आप लोग भी मेरे जैसा जल्दी से लिख लो, बहुत धीरे धीरे और स् से है ना, ओके, देखा ना, मैंने तो लिख ली, ऐसे करके मैं सभी री को लिख लूँगी, ठीक है, देखा ना, फिर क्या, ऐसे तिर्ची रेखा निकालके, और एक तिर्ची रेखा निकालेंगे, फिर यहां से एक रेखा को ऐसे करके, ऐसे घुमा कर, ऐसे घुमा देंगे, इसी खुमा देंगे। फिर एसे गुमा देंगे। चलो आप भी लिखो कैसे एक खरी रेखा निकालना है हमको है ना फिर यहाँ से एक तिर्ची रेखा ऐसे निकालके खरी रेखा के साथ जोर दिया है मैंने देखा ना फिर यहाँ से और एक तिर्ची रेखा ऐसे निकालेंगे फिर ऐसे एक रिखा को निकाल के फिर ऐसे गुमा कर और एक बार गुमा देंगे और मात्रा देंगे ऐसे ही तो री लिखते हैं हैं ना Very good Low Flowers जल्दी से आप लोग खतम करो मेरे साथ कैसे एक खरी रिखा निकालेंगे फिर एक तिर्ची रिखा फिर ऐसे फिर ऐसे करके एक रिखा निकालेंगे फिर इसे घुमा देंगे और एक बार घुमा देंगे फिर मात्रा दे देंगे सो हम कौन सी अक्षर लिख रहे है भी मेरे साथ बोलो री और री से क्या होता है री शी होता है है ना ओके देखो फ्लावर्स मैंने लिख ली और कुछ बाकी है मेरे फिर तो मेरी खतम हो जाएगी देखा ना कितना इजी है री लिखना लो फ्लावर्स बहुत अच्छे हो रहा है धीरे धीरे आप लोग मेरे जैसा लिख लो एक खरी रेखा निकालना है हमें फिर ऐसे एक तिर्ची रेखा निकालके खरी रेखा के साथ जोर देंगे फिर यहां से और एक तिर्ची रेखा निकालेंगे यहाँ से एक रेखा निकालके इसे गुमा देंगे और एक बार गुमा देंगे फिर यहाँ से मात्रा दे देंगे So flowers देखो मैंने तो बहुत सारे री लिख लिया है है ना अभी यहाँ पर भी आप लोग सेम तरीके से सभी री को जल्दी से लिख लो बहुत अच्छे हो रहा है flowers दीरे दीरे स्लोली स्लोली आप लोग यहाँ पर भी सभी री को लिख लो ठीक है चलो flowers So my dear flowers आज हमने कौन से अक्षर लिखना प्रैक्टिस किया है यानि अभ्यस किया है बताओ मुझे Yes, री है ना अभी आप लोगों को क्या करना है घर में तो अच्छी से प्रैक्टिस करना है है ना, नहीं तो कैसे याद रहेगा री कैसे लिखते है है ना, ओके याद रहेगा ना Okay flowers So अभी क्या करना है मम्मी या फिर पापा को बोलना है इस एक्टिविटी शिख के एक फोटो गूगल क्लास्टर में सब्मिट कर देने के लिए ठीक है चलो flowers Our class is over flowers Okay चलो Take care of yourself Love you flowers Bye